हे गाइस, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो यहाँ पे कल MBA और LLB का स्पेशली पेपर है और यहाँ पे जो मैं आपको करवा रहा हूँ ये एक ओवरऑल आपकी जो Current affairs हैं उसकी ये एक क्लास मैं आपको दे रहा हूँ, जिसमें मैं पूरा पूरा निचोड़ आपको आपके सामने रखने की कोशिश की है इसमें। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे अगर आपका ये MBA और LLB जैसा पेपर है, एंट्रेंस एग्जाम है, तो उसमें आपका Reasoning और Mental aptitude, क्वांटिटेटिव aptitude या न्यूमेरिकल aptitude और Current affairs और बेसिक कंप्यूटर्स के ये सब चीज़ें आ ही रही हैं, तो आप हमारी ई बुक को ले सकते हो। I know कि कल ही आपका एग्ज़ाम है, लेकिन स्टिल हमने इस ई बुक में आपको दो Master Videos दी हुई हैं। एक Master Video में आपको Reasoning का हर एक पैटर्न कवर अप हो जाएगा, जिससे आप एक बार देख भी लोगे ना तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। सिमिलरली यहाँ पे Mental aptitude का भी एक डेढ़ से दो घंटे की आपको मास्टर क्लास मिल रही है, तो अगर आप वो देख लोगे तो आपका बहुत कुछ कवर हो जाएगा, माइंड खुल जाएगा, माइंड मेकअप हो जाएगा कि किस तरीके से आपको क्वेश्चंस को टैकल करना है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप उसे भर के फॉर्म वगैरह को और हमें तुरंत, अ, व्हाट्सएप पर मैसेज आप कर सकते हो एंड then आपको ई बुक प्रोवाइड हो जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, सिक्सटी रुपीज़ उसका प्राइस है और सब कुछ आपके सामने ही है, तो छुपाने की कोई बात नहीं है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप देख सकते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी। और यहाँ पे मेरा सजेशन जो था वो मैंने आपको दे दिया। तो क्वेश्चन नंबर वन है, who is the present president of World Bank Group. तो present president of World Bank Group की बात करें कौन है? डेविड मालपास। ओके, आगे बढ़ते हैं। ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस जो है वो कब हुआ था? तो ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस हुआ था 1944 में। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होने वाला है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वन लीनियर करके कवर करते हैं ताकि जो है कम टाइम में आपको बहुत कुछ चीज़ें और टू द पॉइंट एग्जैक्ट चीज़ें मिल पाएँ। सेशन पसंद आए तो आप इसे लाइक भी करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप भूल जाते हैं। फैमिली में नए तो फैमिली को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आने वाले दिनों में आपको सभी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे स्मृति ईरानी और ज्योतिरादित्य सिंधिया को minority affairs and the ministry of steel का जो है वो यहाँ पे चीज़ें दी गई हैं, तो अब ये संभालेंगी इस मिनिस्ट्री को। Okay, minority affairs and the ministry of steel को। आगे बढ़ते हैं, सीईओ ऑफ नीति आयोग की बात करें तो परमेश्वरम अय्यर यहाँ पे सीईओ हैं। ठीक है, आगे बात करें chairman of Karur Vysya bank, तो मीना हेमचंद्रन यहाँ पे, आ, करूर व्यास बैंक की चेयरमैन चुनी गई हैं। केवीआईसी की बात करें, Khadi and village industries commission, तो यहाँ पे मनोज कुमार जी जो है चेयरमैन चुने गए हैं। और गवर्नर ऑफ वेस्ट बंगाल की बात करें तो ला गणेशन यहाँ पे नाम आपको याद रखना है। न्यू प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका की बात करें तो रनिल विक्रमसिंघे नाम याद रखना है, हाल फिलहाल में चर्चा में रहा है क्योंकि यहाँ पे इमरजेंसी जैसी आपको चीज़ें देखने को मिली हैं, तो ये न्यू प्रेसिडेंट चुने गए हैं रनिल विक्रमसिंघे, याद रखना है। Fifteen president of India Draupadi Murmu, यहाँ पे आपको याद रखना है, फिफ्टींथ प्रेसिडेंट है, ठीक है, फिफ्टींथ नंबर की, और द्रौपदी मुर्मू इनका नाम है। कमिश्नर ऑफ दिल्ली पुलिस तो संजय अरोरा जी का नाम सामने आता है। और वहीं अगर हम नलिन नेगी की बात करें, ये भारत पे की फुल टाइम सीईओ चुनी गई हैं, नलिन नेगी। एसएसबी के डीजी की डायरेक्टर जनरल की बात करें तो यहाँ पे एस एल थाउसे नाम याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है, न्यू अपॉइंटमेंट्स हैं ये सब कुछ। CJ of Uttarakhand high court मतलब chief justice of Uttarakhand high court की बात करें तो जस्टिस विपिन जी का नाम याद रखना है। Chairman of the central board of direct taxes CBDT के जो चेयरमैन हैं, क्या नाम है इनका? नितिन गुप्ता जी इनका नाम है, नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम के पर्पज से। त्रिपुरा के सीएम की बात करें तो महासाहा इनका नाम आपको याद रखना है। वहीं अगर हम इन्फोसिस के सीईओ की बात करें, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, तो सलिल पारेख नाम याद रखना है। यूपीएससी के न्यू चेयरमैन मनोज सोनी है, नाम याद रखना है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अगर हम चेयरपर्सन की बात करें तो एस राजू यहाँ पे नाम आता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। Chairman of SEBI security and exchange board of India, तो माधपुरी बुक यहाँ पे इनका नाम है, चेयरमैन ऑफ सेबी का। चेयरमैन ऑफ नैक की बात करें तो भूषण पटवर्धन, ठीक है, भूषण पटवर्धन नाम याद रखना है। फेडेक्स के सीईओ की बात करें तो Raj Subramaniam. MD and CEO of Maruti Suzuki तो हिसाशी टाकेउची नाम याद रखना है। सीजेआई ऑफ इंडिया की बात करें, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आप सभी को पता है, उदय ललित जी का नाम इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। और चेयरमैन ऑफ एलआईसी की बात करें तो एम आर कुमार नाम सामने आता है। एनसीईआरटी, ठीक है, एनसीईआरटी है, ई का यहाँ पे मिसपेल हो गया है, कोई नहीं, आप चीज़ों को समझते हुए चलें। एनसीईआरटी के जो डायरेक्टर हैं वो है दिनेश प्रसाद जी। पिफजर के जो चेयरमैन हैं वो कौन है? तो प्रदीप शाह जी यहाँ पे पिफजर के चेयरमैन हैं। और ब्रांड एम्बेसडर ऑफ उत्तराखंड की बात करें तो अक्षय कुमार को चुना गया है। इंडिया वॉन कितने मेडल जीती भैया? टोक्यो ओलंपिक्स की बात करें तो सेवन मेडल्स जीती है, ठीक है। और कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें तो 61 मेडल्स यहाँ पे जीते हैं इंडिया ने। जी ट्वेंटी का जो ट्वेंटी ट्वेंटी थर्ड में सेशन होगा वो कहाँ होगा? तो इंडिया में होगा। और पीवी सिंधु किससे रिलेटेड है? तो बैडमिंटन से रिलेटेड है। एंडी जैसी ये कौन है? सीईओ है अमेजॉन के, ठीक है। Twitter के सीईओ कौन है? तो पराग अग्रवाल जी हैं, नाम याद रखना है। डेविस कप 2021 रशिया ने जीता। आप लोगों के लिए ये होमवर्क है कि आपको बताना है कि डेविस कप रिलेटेड किस स्पोर्ट से है, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, बास्केटबॉल, है ना, कैरम, टेनिस, बैडमिंटन, किससे रिलेटेड है डेविस कप? रशिया ने जीता है, ये भी याद रखना है। जिरकॉन मिसाइल, ये रशिया की मिसाइल है। और फर्स्ट सीडीएस की बात करें, ठीक है, तो कौन है यहाँ पे? Bipin Rawat ji. The little book of encouragement, ये किसकी बुक है? दलाई लामा जी की। और अगर हम बात करें वर्ल्ड बिगेस्ट इग्लू कैफ़े, तो ये गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में खोला गया है।
प्रेजेंट इलेक्शन कमिश्नर कौन है? तो राजीव कुमार जी चुने गए हैं मई 2022 में अभी हाल फिलहाल में, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। एस सोमनाथ जी कौन है? तो ये टेंथ हेड है, सी टेंथ हेड है इसरो के, ठीक है, चेयरपर्सन आप बोल सकते हो। ऑपरेशन आहट किस मिनिस्ट्री से रिलेटेड है या किस डिपार्टमेंट से रिलेटेड है? तो रेलवे से ये रिलेटेड है ऑपरेशन आहट। एसएससी के चेयरपर्सन की बात करें तो एस किशोर जी का नाम सामने आता है। लॉन्गेस्ट मेट्रो की बात करें, लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन, तो शंघाई चाइना नाम याद रखना है। केवीआईसी की बात करें अगर हम, first mobile honey processing van कहाँ पे चलाई गई? तो गाजियाबाद में। और सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर कौन है? तो भारत सुब्रमण्यम, ठीक है, भारत सुब्रमण्यम। हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन हो चुका है, ऐसा किस स्टेट ने बोला? तो हिमाचल प्रदेश ने बोला। और नेशनल स्टार्टअप डे आपका मनाते हैं twenty third of sorry sixteenth of January, sixteen January को national startup day. Kachai lemon festival कहाँ का है? तो मणिपुर का है। और वहीं अगर हम जल्लीकट्टू फेस्टिवल की बात करें तो ये आपका तमिलनाडु का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, याद रखना है। फर्स्ट ट्रांसजेंडर डॉक्टर की बात करें तो ये सास गिल जी हैं और ये कहाँ की हैं? पाकिस्तान की। पराक्रम दिवस की बात करें ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को मनाया जाता है, सुभाष चंद्र बोस जी से रिलेटेड है। और यहाँ पे स्टैचू ऑफ इक्वालिटी कहाँ पर है? तो ये हैदराबाद में है। किसकी है? संत रामानुजाचार्य जी की, यहाँ पे याद रखना है आपको। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी हैदराबाद में। होमवर्क आपके लिए है कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। First para bat para badminton academy कहाँ खोली गई? तो लखनऊ में। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें, वुमेंस में कौन जीता है? तो एशलेग बार्टी। और मेंस में कौन जीता है? राफेल नडाल जी। इंपॉर्टेंट है भाई, याद रखना है आपको। गाओफेन थ्री की बात करें तो ये ईओएस है। ईओएस का मतलब अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। किसकी सैटेलाइट है गाओफेन? तो चाइना की है। मियामी ओपन टाइटल की बात करें 2022 में किसने जीता? तो ईगा स्वेतिक ने। और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में बात करें अगर हम कि इंडिया की रैंक क्या है तो वन फिफ्टीएथ रैंक है। और वहीं अगर हम वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट की बात करें तो फर्स्ट फिनलैंड आपका सामने आता है और इंडिया की रैंक जो है वो वन थर्टी सिक्स्थ है। Okay, one district one product में जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन हैं? तो कंगना रनौत जी। और word of the year Oxford University के अनुसार क्या है? तो वैक्स है, वी ए एक्स है, आपको याद रखना है, वी ए लिखा है लेकिन एक्स जोड़ लेना है, वी ए एक्स वैक्स है। ओके, कैपिटल ऑफ उज्बेकिस्तान क्या है? ताशकंद। और नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात करें तो अरुण कुमार मिश्रा जी यहाँ पे डीजी चुने गए हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की। सुजत मेहंदी को अभी हाल फिलहाल में जीआई टैग मिला है जो कि राजस्थान से ये मिला है।
जेवलिन थ्रो डे सेवन अगस्त को मनाते हैं, है ना, और नीरज चोपड़ा जी गोल्डन बॉय भी कहलाते हैं इसमें। ओके, तो लिटरेचर नोबेल प्राइज़ की बात करें कि लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ किसे दिया गया 2021 में, तो अब्दुल रजाक गुरना को दिया गया था। पद्म अवार्ड्स टोटल की बात करें, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, ठीक है, ये सब मिला के भारत रत्न वगैरह, कितने टोटल 128 पर्सन्स को अवार्ड दिया गया है पद्म अवार्ड्स। बुरेवी ये जो तूफान है ये कहाँ का है, तो मालदीव्स में ये आया था, याद रखना है आपको। लो और यहाँ पे लोसांग फेस्टिवल की बात आती है तो ये किसका है, ये है आपका सिक्किम का, ठीक है। लोसैंग है, ओके, लोसर इज़ अलग एंड लोसैंग इज़ अलग, <laughs> ओके। लोसर जो है वो लद्दाख का है, लोसैंग जो है वो आपका सिक्किम का है। टोक्यो पैरालंपिक में कितने मेडल्स जीते इंडिया ने, तो 19 मेडल्स जीते। अभी हमने इससे पहले ओलंपिक तो मतलब Tokyo Olympic and Tokyo Paralympic, ये तो दो, दोनों ही डिफरेंट हैं, तो ठीक है, अलग अलग याद रखना है। टोक्यो ओलंपिक में सिर्फ हम बात करें सेवन मेडल्स जीते हैं इंडिया ने, और टोक्यो पैरालंपिक्स की बात करें तो 19 मेडल्स। कॉमनवेल्थ गेम्स में 61 मेडल्स हमने ये डिस्कस किया था अभी पीछे। ओके, ब्लू ओरिजिन की बात करें किसकी कंपनी है, जेफ बेजोस की ये कंपनी है। नागालैंड के सीएम चीफ मिनिस्टर नेफ्यू रियो चुने गए हैं, और अरुणाचल प्रदेश के अगर हम गवर्नर की बात करें तो बी डी मिश्रा यहाँ पे नाम सामने आता है। लाल सलाम किसकी पुस्तक है, स्मृति ईरानी की। पीएम गति शक्ति में कितने फैक्टर्स हैं, तो सात फैक्टर्स हैं, ठीक है। ये बजट से रिलेटेड है तो आपको याद रखना है। फिस्कल डेफिसिट अभी बजट में कितना गया था, तो 6.4 परसेंट का अनुमान लगाया गया था। लता मंगेशकर जी की बात करें तो भारत रत्न इनको कब मिला था, 2001 में, 2001 में। हाल फिलहाल में अभी इनकी मृत्यु हुई है तो ये चर्चा में रही हैं, तो अभी इनका जो है कुछ चीज़ें पूछी जा सकती हैं, इसलिए मैंने भारत रत्न आपको ये दिखाया है कि 2001 में इनको भारत रत्न मिला था। आईपीएल की बात करें 2000, यहाँ पे हम बात करें 2015 नहीं, यहाँ पे सिर्फ आपको 15 कर लेना है, ठीक है। कौन सा सेशन है ये, फिफ्टींथ वाला सेशन है। और हम बात करें इसमें विनर कौन है, तो गुजरात टाइटंस विनर है। अभी जो हाल फिलहाल में हुआ था ना, उसी की है ये बात चीज़, ठीक है। गुजरात टाइटंस विनर है और कैप्टन कौन रहा है यहाँ पे, हार्दिक पांडे। 2015 नहीं है, फिफ्टींथ सेशन होगा, ठीक है। और यहाँ पे आगे हम बात करें तो इसके टाइटल स्पॉन्सर की, तो टाइटल स्पॉन्सर्स के कौन थे, उससे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि टोटल टीम कितनी थी। टोटल टीम टेन थी और टाइटल स्पॉन्सर यहाँ पे टाटा यहाँ पे थे, ठीक है। तो यही कुछ यहाँ पे आपके सामने मैंने कोशिश की है कि पूरा पूरा ऑल सब चीज़ें निचोड़ के आपके सामने रख दें, कुछ Current affairs वगैरह, कुछ अपॉइंटमेंट्स, कुछ डीलिंग्स, कुछ एक्सरसाइजेस, कुछ यहाँ पे अलग अलग चीज़ें रखने की कोशिश की है। तो कैसा लगा आपको सेशन कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हो। बाकी यहाँ पे फैमिली में है तो फैमिली को सब्सक्राइब कर सकते हो। ई बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो Reasoning और Mental aptitude जो कि स्कोरिंग सब्जेक्ट्स है, I think कि आपको छोड़ना नहीं चाहिए, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना चाहिए। और उसके लिए अगर आप थोड़ी सी भी प्रैक्टिस कर लेते हो, आज भी अगर जग जाते हो तो भी आपका ये चीज़ें कंप्लीट हो सकती हैं कुछ ही समय में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वैसे आपकी मर्ज़ी, आपको जैसा भी सही लगे।
अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, सभी को ऑल द वेरी बेस्ट. और कल जैसे ही आपका एग्ज़ाम हो जाए उसके बाद हमें आप व्हाट्सएप पर अपने जो भी रिव्यूज़ हैं वो देना ना भूलें। क्वेश्चंस कैसे आए, क्या आए, वो भी हमें ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और समय से पहुंच जाइएगा। Very very all the best to all of you. जय हिंद, जय भारत।